तो कैसे हैं आप सब यह देखिए आज हम ऐसे पतियों वाले प्लांट के बारे में बात करेंगे जिसे आप ग्रो कर सकते अपने गार्डन में तो आपका गार्डन कलाफूर लगेगा और बहुत ही सुन्दर लगेगा पतियों वाले प्लांटों के बारे में बात करेंगे तो तो आज सबसे पहला यह प्लांट है क्रोटोन का यह देखिए किती सुन्दर पतिया है पतियो वाले इस प्लांट को अपने गार्डन में एड़ करिए और यह पतिया ऐसे प्रोडूस करता रहेगा नेनी पतिया निकालता रहेगा क्रोटोन का प्लांट बहुत ही खुश्रत प प्लांट के बारे में तो आप सब जानते ही होंगे कितना प्लांट आई है इसको अपने गार्डन में जरूर एड़ करिए देखें कितना सुंदर लग रहा है अब इसकी नएनी ग्रोव शुरू हो चुकी है नएनी पतिया आनी शुरू हो गई है यह देखिए कितनी सुंदर शुक्तिया निकाल रहा है और बड़ी बड़ी पतिया इसकी ग्रोव होही है सब seventeen ऑग नजाखीं है यह दिखिए पतियों वाले प्लांट पर्पल हड इसको भी आप अपक्ने गार्डन में एड़् कर यह पतियों वाले प्लांट यह वह अपी बफसरत लगते हैं ग्रडन ये भी बहुत सुंदर प्लांट है इसके भी कही कलर और वराइटी आती है और ये भी बहुत खुलसुरत लगता है प्लांट सिंगोनियम उसको अपने गार्डन में लगाईए दोस्तो पतियों से भरेवे ये प्लांट आपके गार्डन में एक अलगी लुक देते हैं ये लगाईए ये भी बहुत खुबसरत लगता है सिंगोनियम प्लांट अपने गार्डन की शोगा बढ़ाईए पतियों वाले इन प्लांटों को अपने गार्डन में आड़ करिए दोस्तों और एक ये आजवाहिन लीफ प्लांट ये बहुत सुंदर लगता है ये देखिए कि यहाली रहेगी और ब्यूटिफल लगेगा आपका गार्डन ऐसे पति वाले प्लांट के बारे में और ब्यूटियो बनाऊंगी थैंक्यू गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक करना थैंक्यू गाइस हैपी गार्डनी